सुनो एक dreamy, creamy race की कहानी जो सिर्फ 5 मिनिट में तयार हो सकती है The Dreamy Hair and the Tortoise इसको बनाने के लिए चाहिए एक दफा का जिकर है एक चॉकलेटी कच्वा और वनिला खर्गोश जंगल में साथ रहते थे खर्गोश हर रोज स्लो कच्वे का मजाख उड़ाता था वो उसकी टांगे देखकर कहता था तुम हारे टांगे इतनी चोटी हैं कि तुम कहीं नहीं बहुत सकते लेकिन कच्वे को कोई फर्ग नहीं पड़ता था अपने शेल में चुपने के बजाए उसने खर्गोश को चैलंज किया मैं तुमें फिर भी रेस में हरा सकता हूँ खर्गोश ने हसते हुए चैलंज कुबूल कर लिया उसे यकीन भाके उसके लंबे चॉकलेटी कान फलाफी दुम, तेज आंखें और उसकी होश्यारी उसे रेस चितवा देंगी अगले ही दिन जंगल के सारे जानवर उनकी रेस देखने के लिए जमा हुए और दोनों ने दोर लगा दी खर्गोश एकदम आगे निकल गया थोड़ी ही देर बाद खर्गोश काफी ठक गया लेकिन उसे यकीन था कि वो कच्वे से बहुत आगे है ये सोचकर वो एक दराख के नीचे लेट कर सो गया कच्वे आहस्ता आहस्ता रेस में आगे बढ़ने लगा जैसे ही कच्वे फिनिश लाइन के करीब पहांचा खर्गोश चौक के जागा लेकिन तब तब बहुत देर हो चुकी थी कच्वे ने खर्गोश की तरफ देखा और कहा Slow and steady wins the race